Hello students, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. Anatomy का पेपर बेटा बहुत अच्छा, एनसीईआरटी बेस्ड पेपर, अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट, कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट, कुछ इजी लेवल, बिल्कुल एकदम NEET लेवल का आपके क्या है पेपर है। इसको one by one I hope आपका पेपर बहुत अच्छा, बहुत शानदार हुआ होगा। फिर भी एक बार जो भी आपको दिक्कतें आई उनको आप मैच करें और अपन इसका क्या देखते हैं सॉल्यूशन। चलो अपन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 136 की तरफ। Which one statement correct with respect to the anatomy? ठीक है, help to study only external structure, नहीं, ये आपके किसके मॉर्फोलॉजी के रिगार्डिंग जाएगा। Help to know only similarities in internal structures of plant, नहीं, सिमिलरिटीज के साथ साथ जो डिसिमिलरिटीज है उनको भी आपके क्या करता है, ये डिस्क्राइब करता है। Different plant organs identical in their internal structure, जो भी आपके क्या है आइडेंटिकल नहीं, जो भी आपके सिमिलरिटीज डिसिमिलरिटीज प्रॉपर किसका क्या फंक्शन है, क्यों आपके क्या है। अगर अपन देखें कि भाई आप क्या कहते हो, सिंपल टिश्यू को आप डिफाइन करते हो तो आप क्या कहते हो, जो सेल है वो आपके कैसी है, होमोजीनस टाइप की है। अगर अपन बात करें कॉम्प्लेक्स टिश्यू की तो सेल्स जो है वो आपके किस टाइप की है, हेटेरोजीनस टाइप की। तो ये प्रॉपरली हुआ जो वो क्यों हुआ, क्योंकि एक्सटर्नल एनवायरमेंट जो है, एक्सटर्नल चेंजेज एनवायरमेंट जो है उसमें आपके क्या है एडेप्टेड हो सके प्लांट। तो इसकी जो भी इसके अबाउट अपन को जो भी इंफॉर्मेशन देती है वो आपके कौन देती है, एनाटॉमी। मींस बाहरी जो एनवायरमेंट में चेंजेज हो रहे हैं उसके अकॉर्डिंग प्लांट को अपने आप को क्या करना, एडेप्टेड करना, और इंटरनल स्ट्रक्चर्स में इसमें क्या क्या एडेप्टेशंस आ रहे हैं इसकी अपन को एनाटॉमी जो है वो आपको क्या करती है, इन्फॉर्म करती है। तो यहां आपके हो जाएगा help to find out out environment adaptations. ठीक है, आउटर एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग आपके क्या है, क्या क्या एडेप्टेशंस आ रहे हैं, क्या क्या स्ट्रक्चर्स आपके फॉर्म आ रही हो रही है, इसके बारे में अपन को क्या है जानकारी देती है, इन्फॉर्म करती है कौन है, एनाटॉमी। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है वो बेटा कौन सा चला जाएगा, फोर्थ। ओके बेटा, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आपके कह रहा है which one regenerate parts removed by the grazing herbivorous in grasses. देखो हर्बीवोरस में आप बात करोगे, हर्बीवोरस ग्रास के इस टॉप पार्ट को आपके क्या है ग्रेजिंग में आपके क्या कर देते हैं, रिमूव। तो यानी कि यहाँ एपिकल जो भी मेरिस्टेम है वो आपके क्या हो गया, रिमूव हो गया है। तो अब आप कहते हो कि यहाँ परमानेंट टिश्यू जो है उनके बीच बीच में स्कैटर्ड फॉर्म में आपके कौन होता है, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। और ये इंटरकैलरी मेरिस्टेम जो है इन जो भी लॉसेज पार्ट हैं या ग्रेजिंग पार्ट हैं उनको रिफॉर्म करवाने में आपके क्या होता है, हेल्पफुल होता है। तो यहाँ बेटा आंसर जो जाएगा वो आपके कौन जाएगा, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। आंसर क्या हो जाएगा, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। ओके बेटा, नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं 138 की तरफ। प्राइमरी मेरिस्टेम अपीयर, भाई प्राइमरी मेरिस्टेम है तो अपीयर कब होगा, अर्ली स्टेजेज में अपीयर होगा। उसके बाद में आपके क्या है, फॉर्म एंड Plant body. तो देखो सीधी सी बात है, मेरिस्टेम जो है वो आपके अपीयर कब हुआ? अर्ली स्टेजेज में, ठीक है। और क्या बनाएगा? प्राइमरी स्ट्रक्चर्स बनाएगा। तो यहां आपके क्या दे रखा है? अर्ली इन लाइफ, और आपके कौन सी स्ट्रक्चर बनाएगा? प्राइमरी। तो यहां आंसर जो चला जाएगा वो आपके कौन सा चला जाएगा बेटा? सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपन। देखो सबसे पहले है which one is not true, निम्न में से कौन सा या कौन से सत्य कथन नहीं है। Cork cambium is called phellogen, बिल्कुल सही है। कॉर्क कैम्बियम को आप क्या कहोगे? फेलोजन कहोगे। भाई कॉर्क जो है उसको अपन क्या कहते हैं? फेलम। सेकेंडरी कॉर्टेक्स को क्या कहते हो? फेलोडर्म। इधर आप कॉर्क कैम्बियम को क्या कह दोगे? फेलोजन। तो ठीक है ये वाली बात। फिर है कॉर्क is called phellem, तो अभी बताया आपको कॉर्क जो है इसको आप क्या कह दोगे? Phellem. Secondary cortex is called periderm, ना पेरिडर्म नहीं कहते बेटा, इसको फेलोडर्म कहते हैं अपन। क्या बोलते हैं? फेलोडर्म। तो पेरिडर्म क्या होता है सर? फेलम, फेलोजन और फेलोडर्म तीनों को मिला के अपन क्या बोलते हैं? पेरिडर्म। तो ये आपके क्या हो गया? Wrong. Cork cambium, cork and secondary cortex, ये तीनों को मिला के आप क्या कहते हो? पेरिडर्म। क्या बोलते हो? पेरिडर्म। यहां cortex are collectively called phelloderm. आ रही है बात समझ में? तो कॉर्क कैम्बियम, कॉर्क, इधर आपके क्या है? सेकेंडरी कॉर्टेक्स, इन तीनों को मिला के आप क्या कहते हो? पेरिडर्म। क्या बोलते हो? पेरिडर्म। जबकि ये फेलोडर्म जो है ये तो बेटा क्या है? सेकेंडरी कॉर्टेक्स है। ये आपके क्या है? सेकेंडरी कॉर्टेक्स है, ठीक है। तो आपके क्या है? सी रॉन्ग हो गया और डी रॉन्ग हो गया, ए और बी आपके क्या है? सही है। तो इसमें से देख लो आपके कौन सा आंसर हो जाएगा, फर्स्ट। एकदम सिंपल एनसीईआरटी बेस्ड पेपर। फिर आप नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो ये है which one of the following is correct about the monocot stem. निम्नलिखित में से कौन सा एक बीजपत्री तने के बारे में आपके क्या है? सही है। फिर आप क्या कहोगे? ग्राउंड टिश्यू आपके क्या है? एब्सेंट, तो ये तो आपके क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। फिर आप कहोगे फ्लोएम पेरेन्काइमा is present, नहीं, फ्लोएम पेरेन्काइमा क्या होता है? एब्सेंट होता है। स्क्लेरेन्काइमेटस लेयर प्रेजेंट बिलो एपिडर्मिस, ठीक है, तो स्क्लेरेन्काइमेटस लेयर्स जो हैं वो आपके प्रेजेंट होती हैं, बिल्कुल सही है ये। बंडल शीथ is parenchymatous, तो बंडल शीथ जो है वो पेरेन्काइमेटस आपके नहीं होता, तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा? थर्ड। नेक्स्ट जो है अपन बात करें what are the bast fibres. Bast fibre आपके बास्ट क्या है? फ्लोएम है, और फाइबर आपके क्या हो जाएगा? स्क्लेरेन्काइमा। तो फ्लोएम में जो स्क्लेरेन्काइमा है उसको क्या कह दोगे? Bast fibre. तो आप क्या कह दोगे? स्क्लेरेन्काइमा अकरिंग इन फ्लोएम, ठीक है। आंसर चला जाएगा आपके कौन सा? सेकंड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपकी हो जाएगा क्या? Some tissue of an old dicot stem are given below, arrange in the in them centripetal manner and select the correct option. देखो सबसे बाहर जो आपको मिलेगा वो आपके कौन मिलेगा? सीधी सी बात है कॉर्क।
कौन मिल जाएगा? कॉर्क। कॉर्क के बाद आपको मिलेगा कौन? कॉर्क कैम्बियम यानी कि फेलोजन, सी सी यानी कि ये डी हो गया। उसके बाद आपको मिलेगा क्या? एफ। उसके बाद आपको मिल जाएगी क्या? इसके नीचे, जस्ट नीचे आपको कौन मिलेगा? Secondary cortex. कौन मिलेगा? Secondary cortex. तो सेकेंडरी कॉर्टेक्स आपको यहां कहां दे रखा है? सी में। सेकेंडरी कॉर्टेक्स के नीचे आपको मिल जाएगा कौन? Secondary phloem. Secondary phloem, तो सेकेंडरी फ्लोएम आपको कहां दे रखा है इसमें? बी में। और उसके बाद में फिर आपको मिल जाएगा कौन? Secondary xylem. Secondary xylem, ठीक है। सेकेंडरी जाइलम यहां कहां दे रखा है बेटा? ए में। तो यहां सीक्वेंस आपके हो जाएगा D F C B A. तो ये कहां दे रखा है? ये रहा D F C B E और ए, ठीक है। ये आपके क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका सेकंड। नेक्स्ट जो है बेटा वो है आपके select correct statement about secondary phloem. द्वितीयक फ्लोएम के बारे में सत्य कथन का आप क्या कीजिए? चयन कीजिए। फिर आप क्या है? Form due to the activity of procambium occurs during आपके सेकेंडरी ग्रोथ। तो सही है भाई, आपके कौन? सेकेंडरी फ्लोएम जो है वो आपके कब किससे बनेगा? सेकेंडरी ग्रोथ के ड्यूरेशन में किससे बनेगा? वेस्कुलर कैम्बियम से, सिंपल। फिर आपके क्या है? Vascular bundles in dicot leaf. Dicot leaf में आपके कैसा होगा बेटा? कंजॉइंट, कोलेटरल और कैसा हो जाएगा? क्लोज, क्योंकि सेकेंडरी ग्रोथ होती नहीं है। तो आपके क्या है? कंजॉइंट, कोलेटरल और कैसा हो जाएगा? क्लोज, ठीक है। इसके बाद में आपके क्या है? कंजॉइंट, कोलेटरल और क्लोज हो जाएगा ना बेटा लीफ में। इसके बाद आप क्या कहोगे? देखो extra stelar secondary growth, stelar secondary growth vascular cambium करवाती है। एक्स्ट्रा स्टीलर सेकेंडरी ग्रोथ जो करवाएगा वो आपके कौन करवाएगा? बोलो जल्दी, कॉर्क कैम्बियम। तो कॉर्क कैम्बियम सेकंड हो गया। 146 देखें बेटा आप, 146 में है which one is not formed by redifferentiation, यानी कि आपके रीडिफरेंशिएशन से आपके कौन नहीं बनता, ठीक है। तो रीडिफरेंशिएशन से आपके कौन, सेकेंडरी ग्रोथ में आपके कौन बनता है? फेलम बनता है, सही है। फेलोडर्म बनता है, सही है, सेकेंडरी जाइलम। भाई रीडिफरेंशिएशन से आपके क्या है? सेकेंडरी ग्रोथ होती है, और सेकेंडरी ग्रोथ के आपके क्या है भाई? सेकेंडरी ग्रोथ आप क्या कह रहे हो? डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन और रीडिफरेंशिएशन। जैसे ही आपके डिफरेंशिएशन होगा तो आपके क्या बन जाएगा? Permanent tissue. कौन सा? Primary permanent tissue. फिर जैसे ही आपके क्या होगा? डी डिफरेंशिएशन होगा तो सेकेंडरी मेरिस्टेम बनेगा। उसके बाद आप रीडिफरेंशिएशन करवाओगे तो आपके क्या हैं? सेकेंडरी जो भी आपके क्या हैं टिश्यूज जो हैं, परमानेंट टिश्यूज जो हैं, वो रीडिफरेंशिएशन का क्या रहेंगे? एग्जाम्पल। तो जो भी आपके सेकेंडरी ग्रोथ के बाद जो बने हैं वो रीडिफरेंशिएशन का आपके क्या है? रिजल्ट है, ठीक है। अब देखो सेकेंडरी ग्रोथ के बाद जो जो भी आपके क्या है परमानेंट टिश्यू है वो सारे आपके किसमें आ जाएंगे बोलो, रीडिफरेंशिएशन में। फेलम हो जाएगा, फेलोडर्म हो जाएगा, सेकेंडरी जाइलम हो जाएगा। इंटरफेसिकुलर कैम्बियम जो है वो आपके किसका रिजल्ट है, डी डिफरेंशिएशन का। किसका है, डी डिफरेंशिएशन का। किसका रिजल्ट है बेटा, डी डिफरेंशिएशन का। क्यों? क्योंकि यहां आप क्या कहते हो, मेडुलरी रेज जो है उनमें आपके क्या है, कॉर्टेक्स की जो सेल है उनमें आपके डिवीजन की कैपेसिटी आपके क्या आती है, वापस आती है। तो ये आपके क्या है का इंटर और इंट्रा फेसिकुलर कैम्बियम जो है वो आपके किसका फॉर्मेशन करती है, वेस्कुलर कैम्बियम का, जो सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम का आपके क्या कर देगा, फॉर्मेशन। ठीक है बेटा, तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, फोर्थ। उसके बाद आ जाएगा bark refers to all tissue exterior to the, तो एक्सटीरियर टू the किसके, वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर के जितने भी टिश्यू हैं उनको आप क्या कहते हो, बार्क। ठीक है, इसके बाद में है आपके क्या, टिश्यू are. तो टिश्यू are में आपके क्या है, बेसिकली ये पूछ रहा है बेटा, देखो कॉम्प्लेक्स वगैरह में मत जाना है, सिंपल टिश्यू जो है बेसिकली आपके क्या है, क्या होते हैं, groups of cell which are similar in origin and function. तो ये आपके क्या है, सेल्स का ऐसा ग्रुप है जो कि सिमिलर होगा आपके किसमें, ओरिजिन में और आपके किसमें, फंक्शन में। ये बेसिकली किसके रिगार्ड पूछना चाह रहा है आपको, सिंपल टिश्यू के रिगार्डिंग। ठीक है, सिंपल टिश्यू के रिगार्डिंग आप क्या कहोगे, तो ये ओरिजिन में आपके क्या होते हैं, सेम होते हैं और सेम फंक्शन क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which type of arrangement of vascular bundles occur in roots of monocots. तो मोनोकॉट्स की रूट्स में एक तो आपके क्या होता है, रेडियल होता है, और रेडियल के साथ साथ क्या होता है, क्लोज। तो क्या हो जाएगा, radial and closed, radial and closed. ठीक है, रेडियल एंड क्लोज्ड का आपके कौन सा ऑप्शन दे रखा है, फोर्थ ऑप्शन दे रखा है, तो रेडियल और कैसा हो जाएगा, क्लोज्ड। फिर आप कहोगे क्या, स्टोमेटा आर कंपोनेंट ऑफ, तो ये सब जानते हो आप क्या होते हैं, ये एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम का आपके क्या है, पार्ट है। ठीक है, नेक्स्ट आप कहोगे क्या, parenchymatous structures with intercellular spaces in, intercellular spaces आपको बेटा केवल और केवल इनमें से किसमें मिल सकते हैं, कॉर्टेक्स में। ठीक है, तो कॉर्टेक्स में आपके पैरेन्काइमेटस सेल्स के बीच में आपके क्या होते हैं, इंटरसेलुलर स्पेसेज। फिर आप नेक्स्ट कहोगे the size of vascular bundles in dorsiventral leaf is depend on, भाई आपके क्या है, पृष्ठाधारी पर्ण में संवहन पूल का आपके क्या है, माप जो है वो आपके किस पे डिपेंड करेगा, तो साइज ऑफ वेन्स जो है उस पे आपके इनका माप क्या करेगा, डिपेंड करेगा, क्या, साइज ऑफ वेन्स। नेक्स्ट अगर अपन बात करें stomata in an isobilateral, isobilateral leaf, isobilateral leaf में जो स्टोमेटा होंगे वो दोनों सरफेस पे आपके क्या रहेंगे, प्रेजेंट रहेंगे, तो बोथ एपिडर्मिस पे आपके क्या रहेंगे, प्रेजेंट रहेंगे, तो प्रेजेंट इन बोथ एपिडर्मिस। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो आपके दे रखा है बेटा क्या, कैम्बियम रिंग is generally, ठीक है, तो more active on inner side than outer side, तो सही है भाई। आपके क्या है, बाहरी ओर की तुलना में अंदर की ओर आपके क्या रहती है, ज्यादा आपके क्या रहती है, एक्टिव, इसीलिए आपके सेकेंडरी जाइलम ज्यादा बनता है बजाय किसके, सेकेंडरी फ्लोएम के। तो कौन सा आंसर चला जाएगा, फर्स्ट। फिर आपके क्या है, अगर अपन बात करें, देखो एलोंगेटेड और tube like cell with thick and lignified wall, tapering end, tapering end आते ही बेटा आपके आंसर चला जाएगा कौन, बताओ कौन जाएगा, ट्रैकिड्स, ठीक है, तो आंसर आपके क्या हो जाएगा, tracheids. There are dead and without protoplasm, बिल्कुल डेड कंपोनेंट है। The inner layer of cell wall have thickening which very in form, यानी कि आपके कोशिका भित्ति की आंतरिक परतों में आपके क्या है, स्थूलन पाया जाता है, जो अलग अलग होता है, स्क्लेरी फॉर्म हो गया है ना, ऐसा आपके क्या है, अलग अलग टाइप के आपके क्या है, स्थूलन है, तो ये रिलेटेड आपके किससे है, ट्रैकिड से। नेक्स्ट जो है वो आपको दे रखा है क्या, which one characteristic is not related with phellogen. तो फेलोजन जो है यानी कि आपके क्या हो जाएगा बताओ, ये किससे पूछ रहा है आपके, कॉर्क कैम्बियम से। तो कॉर्क कैम्बियम की अपन बात करें, stem it is usually develops in cortex region, बिल्कुल कॉर्टेक्स रीजन में आपके क्या होती है, डेवलप होती है। Made up narrow thin walled nearly rectangular cells, बिल्कुल ये भी सही है। फिर cut off cells in both side, both side ऊपर आपके क्या बनेगा, कॉर्क बनेगा, नीचे आपके क्या बन रहा है, सेकेंडरी कॉर्टेक्स, ये भी सही है। सेल्स आर आइसोडायमॉर्फिक ना, सेल्स जो है बेटा वो समव्यासी आकार की इसमें नहीं हो सकती, तो यहाँ आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। हाँ बेटा 157 की अपन बात कर रहे हैं तो ये कह रहा है सेलेक्ट करेक्ट ऑप्शन, है ना, सही विकल्प को चुनिए। Lenticels are dumbbell shape, wrong है। Hard bark form in early season, ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। Soft bark formed at end of the season, ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। Occurs in most woody trees, ये बेटा यहां से आपको थोड़ा सा मिस, मिस है, ये आपके किसके बारे में पूछ रहा है, लेंटिसेल्स। तो लेंटिसेल्स जो है वो आपके क्या है, मोस्टली वुडी ट्रीज में आपके क्या रहते हैं, प्रेजेंट रहते हैं। तो 157 का आपके जाएगा क्या, फोर्थ। नेक्स्ट जो है वो आपके है in secondary growth of dicot root cambium ring may be primary and secondary in origin, ना सेकेंडरी होती है ओरिजिन में। Originate from pericycle and metaxylem, ना या मेटाजाइलम रॉन्ग है। It is discontinuous, नहीं कंटिन्यूअस होती है। Is complete continuous wavy at आपके क्या है, अर्ली स्टेज, अर्ली स्टेज में वेवी होती है और बाद में आपके कैसी हो जाती है, रिंग फॉर्म में आ जाती है। तो यहां आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ।
फिर है activity of vascular cambium is controlled by, संवहन ईधा की सक्रियता आपके किससे निर्भर होती है? तो आपके क्या है, only physiological factors, only environmental factors, only आपके जेनेटिक फैक्टर्स। तो इसमें लगभग आपके सारे इसको कंट्रोल करते हैं, तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर क्या हो जाएगा, many physiological and environmental factors. उसके बाद में फिर आप कहते हो क्या, in spring season cambium, spring season में जो कैम्बियम जो है वो आपके क्या है, इन स्प्रिंग सीजन कैम्बियम बसंत के मौसम में एधा जो है वो आपके क्या होती है, एज लेस एक्टिव नहीं, produce less number of xylary elements नहीं, मोर नंबर में करती है, form vessels with wider cavities, देखो वाइडर कैविटीज होंगी और प्रोड्यूस होंगे more number of xylary elements, तो कौन सा हो जाएगा, थर्ड। उसके बाद में है हार्टवुड जो है एनसीईआरटी का है, सीधा आपके कैसी होती है, डार्क ब्राउन होती है, ठीक है, तो ये आपके कैसा हो जाएगा, डार्क ब्राउन। उसके बाद में है 162, at some place the vascular cambium forms a narrow narrow band of parenchymatous cells. तो इन नैरो बैंड्स को आपके क्या है, वैस्कुलर कैम्बियम नैरो बैंड जो बना रही है आपके पैरेन्काइमेटस सेल्स के, तो देखो यहां अगर अपन बात करें तो ये आपके क्या होता है, पिथ होता है। फिर इसके बाद में जो आपके क्या है, यहां आपके क्या है, कैम्बियम बनेंगे, तो यहां तो ये कैम्बियम बन गई। अब इसके बाद जो भी आपके क्या है, जाइलम और फ्लोएम बनेगा वो आपके क्या रहेगा, सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम। तो यहाँ बैंड की फॉर्म में नैरो बैंड जो है वो आपके किसके बनते हैं, सेकेंडरी मेडुलरी रेज के। किसके बन जाएंगे बेटा, सेकेंडरी मेडुलरी रेज के। इसके बाद में फिर अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे, monocot leaves curl inward to minimise water loss when they are. एक बीज पत्री पत्तियों में जल की हानि को कम करने के लिए अंदर की ओर जब ये जब ये अंदर की ओर मुड़ जाती हैं तब जल हानि आपके क्या होती है, कम होती है, तब तो ये क्या होती है, फ्लैसिड यानी कि स्लथ। और जब जल हानि इनको ज्यादा करनी होती है तो ये किस फॉर्म में आ जाती है, टर्जिड में, यानी कि जल की अवेलेबिलिटी जब ज्यादा होती है तब तो ये आपके क्या होती है, टर्जिड। और जब आपके क्या है, वाष्पोत्सर्जन की दर यानी कि ट्रांसपिरेशन की रेट क्या हो जाती है, हाई। जब इनको वाटर लॉस क्या करना है, कम करना है, तो ये मुड़ के आपके क्या हो जाती है, फ्लैसिड हो जाती है। और फ्लैसिड होते ही आपके क्या है, वाटर जो भी लॉस है वो आपके क्या हो जाता है, रिड्यूस। तो ये आपके कैसी हो जाएंगी, फ्लैसिड, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो आप कहोगे क्या, presence of the starch sheath is is found in. भाई स्टार्च शीथ जो है वो आपके किसमें मिलेगा, डाइकॉट जो है उसकी एंडोडर्मिस में। डाइकॉट स्टेम की किसमें मिलेगा बोलो, एंडोडर्मिस में। किसमें मिलेगा, एंडोडर्मिस में।
ठीक है, नेक्स्ट जो है ring arrangement of vascular bundle is characteristic of, ring form में आपके किसमें, डाइकॉट किसमें मिलता है, स्टेम में, तो यहाँ क्या आ जाएगा, डाइकॉट स्टेम। फिर कहोगी dicot root are differ from the monocot root in, द्विबीजपत्री मूल एक बीजपत्री मूल से आपके क्या है, डिफरेंट है। तो आप क्या कहोगे, देखो presence of the root hair, ठीक है, नंबर ऑफ वेस्कुलर बंडल्स, ये भी आपके क्या है भाई, number of vascular bundle monocot में आपके क्या है, कम है, और डाइकॉट में आपके क्या है, ज्यादा है। प्रेजेंस ऑफ लार्ज पिथ, ये किसकी पूछ रहा है, डाइकॉट रूट्स आर डिफर, तो ये डाइकॉट रूट की पूछ रहा है कि यानी कि डाइकॉट रूट के रेफरेंस में ले रहा है, तो नंबर ऑफ वेस्कुलर बंडल यहाँ क्या है, कम है। प्रेजेंस ऑफ लार्ज पिथ किसमें होगा, मोनोकॉट में होगा, तो ये किसके लिए पूछ रहा है, डाइकॉट के लिए पूछ रहा है, तो आंसर क्या जाएगा बेटा, सेकंड। फिर आप कह दोगे क्या, large empty and colourless cell present in upper surface of monocot leaf, monocot leaf are called, क्या कहते हो इनको, बुल्लीफॉर्म सेल, तो क्या हो जाएगी, बुल्लीफॉर्म सेल। फिर आप कहोगे क्या, in dicot root pericycle gives rise to, तो पेरिसाइकल जो है वो आपके क्या क्या बनाती है, सीधा सा दिया हुआ है, लेटरल रूट बनाती है और वेस्कुलर कैम्बियम का क्या करती है, फॉर्मेशन। इसीलिए आपके क्या है, रूट में आपके वेस्कुलर कैम्बियम कंप्लीटली आपके क्या होती है, सेकेंडरी होती है, किसमें, ओरिजिन में। तो यहां आपके क्या आ जाएगा, lateral root and vascular cambium. फिर आप कहोगे क्या, parenchymatous cells present in the, ठीक है, यानी कि पैरेन्काइमेटस सेल्स आपके किस किस में प्रेजेंट रहेंगी, ठीक है। तो आप क्या कहोगे, देखो पैरेन्काइमेटस सेल्स आपके किस किस में मिलेंगी, पेरिसाइकल जो है उसमें पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, पिथ जो है उसमें पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, इसके अलावा आपके क्या है, मेडुलरी रेज जो है इसमें आपके क्या है, पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं। हाइपोडर्मिस में बेटा या तो कॉलेनकाइमेटस मिलती हैं या स्क्लेरेन्काइमेटस मिलती हैं। अगर आप डाइकॉट में देखोगे तो आपके कैसी हैं, बोलो, कॉलेनकाइमेटस, और अगर आप देखोगे किसमें, मोनोकॉट में, तो कैसी हैं, स्क्लेरेन्काइमेटस। एंडोडर्मिस में मिलती हैं, सही है, कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स में मिलती हैं, तो ऑल हो जाएगा एक्सेप्ट डी, ठीक है। इसके बाद में फिर अपन बात करते हैं काय की, 170 की। Collenchyma differ from the parenchyma in absence of, ठीक है भाई, आपके क्या है, कॉलेनकाइमा में डिफर है from parenchyma in absence of. स्थूल कोणोतक मृदुतक, मृदुतक से आपके किसमें भिन्न है, देखो यहां आपके एब्सेंस ऑफ प्रोटोप्लाज्म ये रॉन्ग हो गया, प्रेजेंस ऑफ सेलुलोज वॉल ये होती है, ये भी रॉन्ग हो गया, deposition of cellulose and pectin at corners, नहीं, कॉर्नर्स पे आपके किसका डिपोजिशन मिलता है, सेलुलोज, हेमीसेलुलोज और आपके काय का, पेक्टिन का, ठीक है। तो यहाँ आपके क्या है, हेमी, हेमीसेलुलोज आपके क्या है, मिस है, प्रेजेंस इन ब्रांच पिट, तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ठीक है। देखो नेक्स्ट जो है वो है बेटा आपके 171, आपके how many above features related with trichome, यानी कि ट्राइकॉम से रिलेटेड कौन कौन से कैरेक्टर हैं। तो आपके क्या है, प्रेजेंट रहेगा सूट पे, सही है। ऑलवेज आपके क्या रहेगा, मल्टी सेलुलर, ये भी ठीक है। यूजुअली यूनिसेलुलर, ये रॉन्ग है। मे बी सॉफ्ट, यहां तक आपके क्या है, सॉफ्ट के साथ साथ ये कैसा हो सकता है, स्टिफ। ब्रांच के साथ साथ कैसा हो सकता है, अनब्रांच्ड। तो ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। प्रिवेंट करता है किसको, ट्रांसपिरेशन को, तो ये आपके क्या हो गया, सही। तो यहां आपके कितने आ जाएंगे, थर्ड। इसके बाद में है देखो नेक्स्ट जो आपको दे रखा है एंडार्च जाइलम। एंडार्च जाइलम जो है इसमें आप क्या कहोगे, देखो यहां प्रोटोजाइलम जो कहोगे वो आपके कहां होगा, इनर साइड में। प्रोटोजाइलम जो है वो आपके कहां होगा, इनर साइड में। और यहां आपके कौन, मेटाजाइलम जो है वो डेवलप होगा आपके कहां, पेरीफेरी की तरफ। तो सेंटर टू कहां जा रहे हो आप, पेरीफेरी। तो सेंटर टू पेरीफेरी जाते हो तो इसको आप क्या कहते हो, सेंट्रीफ्यूगल मैनर, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो आपको दे रखा है क्या, generally primary phloem in angiosperm consist of. Primary phloem में आपके क्या क्या होगा, देखो सीव ट्यूब हो जाएगी, कंपेनियन सेल हो जाएगी, और आपके क्या होगा, फ्लोएम पेरेन्काइमा। क्यों? क्योंकि आपके स्क्लेरेन्काइमा जो है वो आपके डेवलप होता है लेट स्टेजेस में, यानी कि आपके किसमें, सेकेंडरी फ्लोएम में। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट। फिर आप कहोगे क्या, which one of the following tissue provide mechanical support to young stem and petiole of leaf. तो आपके कौन करेगा ये काम, सीधा सा है, कौन करता है, कॉलेनकाइमा। दे रखा है एनसीईआरटी की लाइन है। नेक्स्ट अगर आप कहोगे select correct statement, protoxylem is आपके क्या है, primary, while metaxylem is secondary, ठीक है। इसके बाद में है protoxylem and metaxylem both are आपके क्या है, secondary. Protoxylem is formed earlier than metaxylem, ये आपके क्या है, ठीक है। मेटाजाइलम जो है वो आपके क्या है, बाद में बनता है किसके, प्रोटोजाइलम के। तो यहां आप कह दोगे क्या, protoxylem is formed earlier than metaxylem. Next अगर अपन बात करें तो radial conduction of water, radial conduction of water आपके कौन करता है, रे पैरेन्काइमा, ठीक है, कौन करेगा, रे पैरेन्काइमा। नेक्स्ट बेटा 177 जो क्वेश्चन है, cuticle layer prevent loss of the water in, यानी कि आपके क्या है, क्यूटिकल लेयर जो है वो आपके प्रिवेंट करती है वाटर लॉस को, किस रीजन में करती है, एपिडर्मिस रीजन में। तो ये लीफ की एपिडर्मिस के ऊपर ट्रांसपिरेशन की रेट को आपके क्या करती है, लो करती है। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, फोर। उसके बाद फिर आपके क्या है, jute flax hemp fibres are आपके क्या होते हैं, ये फ्लोएम फाइबर्स होते हैं। क्या होते हैं, फ्लोएम फाइबर्स।
इसके बाद भाई आपके क्या है, सीधा सा एनसीईआरटी में दे रखा है, जूट, फ्लैक्स और हेम्प, इनसे अपन क्या है कमर्शियल फाइबर्स बनवाते हैं, तो ये आपके सीधे से क्या है, फ्लोएम फाइबर्स। नेक्स्ट जो है बेटा वो है आपके क्या, स्टील इन इंसिचियल टिश्यू, यानी कि रम में सभी ऊतक सम्मिलित होते हैं जो आपके स्थित होते हैं। तो आपके सीधी सी बात है, आपके क्या है एनसीईआरटी ने कंसर्न कर रखा है, आप देखोगे खोल के तो आप क्या कहोगे, इनर साइड ऑफ एंडोडर्मिस जो है वो सारे जो टिश्यू हैं वो आपके काय में, रंभ यानी कि स्टील में आपके क्या होंगे, इंक्लूड होंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है लास्ट क्वेश्चन जो है वो है इन डाइकॉट लीव्स, द्विबीजपत्री पत्तियों में always stomata always present in adaxial epidermis. दूसरा आपके देख कह रहा है stomata always present in abaxial epidermis. देखो आप क्या कहते हो, डाइकॉट लीफ जो है वो आपके कैसी होती है, डॉर्सी वेंट्रल, और डॉर्सी वेंट्रल लीफ जो है इसमें स्टोमेटा जो है वो निचली सरफेस पे होते हैं, और ये निचली सरफेस जो है इसको आप क्या कहते हो, एबैक्सियल सरफेस। भाई ऊपर वाली जैसे लीफ है तो ऊपर वाली सरफेस जो है वो आपके क्या है, एडैक्सियल, और नीचे वाली सरफेस क्या होगी, एबैक्सियल। तो एबैक्सियल सरफेस पे यहाँ आपके क्या होंगे, स्टोमेटा। ओके बेटा।